सारे जी विद्यार्थियानो सत्स्रियाकाल आच आपपपड़ांगे शीरी गुरु अंगर्देव जी दुझे नानक गुरु अंगर्देव जी ना जनम 504 इश्वीच होया और जोती जोत समाए हो 1552 बेच इनना दे बच्पन्दा नाम सी ओसी लेरा जी और एन दा जड़ा जनम सी ओ मत्ते दी सराए मुकसर जिला मुकसर लगता है जड़ा जनम स्थान है जनम स्थान मत्ते दी सराए मुकसर साथ मत्ते दी सराए जिला है मुकसर मुकसर जिले विच मत्ते दी सराए जड़ा प्रेंडसी ओत्थे ना दा जनम होया फिर व्यपार्ख लोड़ा दे कारण ए मत्ते दी सराए तो हरीके चले गए थोड़े समय बाद व्यपार्ख लोड़ा दी पूर्टी कारण हरीके चले गए और हरीके तो बाद खडूर सार जिड़ा की अमरसर जिले दे अंतर पेंदा है उत्थे चले गए और अपना अधिकतर समा है जिड़ा वो उत्थे ही बताया जन्वस्थान ना मत्य दी सराए सी मुकतसर और ओस तो बाद हरीके चले गए और हरीके तो बाद घडूर साहब अमरसर साहब चले गए इना देज एड़ा पिता दानाम सी गा ओसी फेरू जी ते माता दानाम सी देया को देया जी माता दानाम देया जी ते पिता दानाम सी गा फेरू जी इना दिक पतनी सी उना दानाम सी माता खीरी खीवी जी माता खीवी माता क्या करदे सी गुरु साब दी करवाली सी नाम सी खीवी और खीवी जी दा जड़ा पेंड सी ओसी गा मत्य दी सगा जड़ा इना दा प्राणा पेंड सी गा उसी पेंड दी सी माता खीवी जीला मुकसर साब दी और इना दे चार बच्चे हुए और इना बच्चे दानाम सी बीबी अमरू जी बीबी अनोखी जी ते दो पुत्तर दातू जी ते दासू जी ए ए ना दी फैमिली सी बई पिता दा नाम फ्यरू जी माता दा नाम देया जी पत्नी दा नाम खीवी जी मत्य दी सरा दी रहन वाली सी क्योंकि बाबा जी पहला मत्य दी सरा मुकसर साब रहन दे सी गे उसको बाद हरीके चलेगे, हरीके तो बाद खडूर साब, अमरत सर, जीरी देविच पेंदा है, उत्थे चलेगे, और इन आदे चार बच्चे होएं, अमरो जी, अनोखी जी, दातु जी, ते दासु जी, ए दो मुंडे है, ए दो गुडिया ने, पहला, गुरु सहब नू मिल तो पहला, गुरु नानक देव जी दी, बाणी सुनन तो पहला, ए वैशनो पगस्चन, वैशनो देवी माता दे पगस्चिवई वैशनो, वैशनो शन, माता दे पगस्चन, और हर बार ज्वाला मुखी जाये कर दे शन, ज्वाला मुखी जांदे सी, माता दे पगस्चिगे, परंतु एक वार, जदो इना ने पाई जोदे जी तो, पाई जोदे जी एस नाम नू त्यान लखने बिल, पाई जोदे जी को लो बाणी सुनी, ता ओ उना दे मननू शांती मिली, और उना दा जी किता, कि क्यो ना एस सक्सियेत राण मिल्या जावे जिना दिये बाणी है, पाई जोदे जी तो जब भाणी सुनी, ओना तो पुछय कि ये बड़ी ही रासपी निबाणी है, और मनू बड़ी तसली दिन्दी है, ये कोन ने तो अड़े गुरु, कोन ने ता पाई जोदे जी ने दसेया, कि मेरे गुरु है सिरी गुरु नानक देव जी हन, ता उनना ने मानिवीच विचार पका कर लेया कि मैं गुरु जी नू मिलना है फिर ओ करतारपुर साथ चलेगे और करतारपुर साथ जाके ओथे गुरु नानक देव जी नू मिले और उनना इसा दरसंदिदारे करके ने हाल होगे और अपना और गुरु सहव गुरु नानक देवजी दे अंतम समय जेड़े अखीरले वरे सी करता आरपुर सहव दे ओथे एना ने चंगी सेवा कीती और प्रमातमा दे नान जुड़गे फिर ओस्तो बाद उना ने माता दी पंती शाड़गे गुरु दी बाणी ना जुड़ गए एना दा भाई परवारक पछोकड सी परंतु अक्सरे देख्या जांदा है कि अपने पेपर देविच जड़ा ज्यादा जोर है और साहित तकता देवत्ते दिता जांदा है क्योंकि पंजाबी साहित सब्जेक्ट है इस कारण इना ने जड़िया रचनावा की दिया ने अगर आप जर्चा करिए तो रचनावा देविच की यह त्रेसर सलोक इना लिखे है और नो रागांच है और आ त्रेसर सलोक का जेड़े ओ अपने जेड़े गुरू है उन्हादी बानी देनान जुड़े होए क्योंकि स्रीगुरु अर्जन देव जी ने जदो गुरु ग्रण साब्दा संपादन किता ते ओना ने की किता कि गुरुआ दी जेड़ी वारा दी बानी सी उन्हादे नान एनना दे सलोक है जेड़े ओ दर्ज कर दिखते ता होड आपा देखांगे कि केड़ी बानी दे ना है वो किस वार्दे विच लिखी होई है कि गुरु जी अगर काव रचना दी गल किती जावे ते उन्हें दे वीच त्रेशक सलोक ने नौर अगाज़ इन्दे विच की है कि पहले गुरु शिरी गुरु नानक देव जी आपा सबनों पता ही है कि शिरी गुरु नानक देव जी ने तैन वारा लिखी है बई वो केडिया ने आट आए आजा दिवार माज दिवार ते मलार दिवार इनन अशुटरा पबनाःए सी मम्मा आ अपनी ममीन वास देडीए मम्मा आ ते सब तो पहला मलार दिवार और ओस तो वाद मास दिवार और फिर आसा दिवार मलार दिवार दे नान पंज सलोक दर्जने मास दिवार नान बारा सलोक दर्जने और आसा दिवार दे नान पंदरा सलोक दर्जने मलार दिवार मलार रागच है माज दिवार है वो माज राग देविच है आसा दिवार है वो आसा राग देविच है ता ऐस तरीके रणा अपा देख देया है मलार दिवार देरान पंज सलो का जड़े और दुझे नानक सिरी गुरू अंगर देव जी दे है माज दिवार देव 12 सिर्गुरु अंगर देव जी जुड़े हुय है और ऐसा दीवार्द विच 15 सिर्गुरु अंगर देव जी जुड़े हुय है तो बाद तीजे पाशा सिर्गुरु अमर्दास जी उन्ना दियां वारा दे नान भी इन्ना दे सलोक दर्ज ने ते अपनू ए गलत आनू इचाहिए दिया कि अमरदास जी दियां जडियां वारा ने ओ चार वारा ने प्रन्तु उन्ना दे वीचो एक वार नान सलोक दर्ज नहीं है बाकी दी तिन्य तिन्य वारा देरान सलोक दर्ज है ते एना दिया जड़ी वारा ने ओ है गुजरी, रामकली, सुही, ते मारू आ एक प्रकार ले एक सुत्री बढ़ गया भई गुजरी, रामकली, सुही मारू ते एस वीच गुजरी राग देना जड़ी गुजरी दिवार है, उस देनार कोई भी सलोक दर्ज नहीं है, एक चारो आपा इसकान कर ले, क्योंकि जदो आपा स्रीगुरु अमरदास जी पढ़ांगे, नेक्स्ट क्लास दे विच्छ, जदो स्रीगुरु अमरदास जी पढ़ांगे ता आपानू पता है कि ओना चार वारए, और चारा वारए नो a, आपा तरतीव बार सेट करता ना नहीं, आपनो याद भी हो गया, गुजरी रामकली सुई मारऊ, भई रामकली है, ओ सुई मारूगी, इस कान आपनो याद हो गया, पर ंतुआ भी रांकली दिवार फिर सुही दिवार और मारु नीजिद नेजा सो दर्जने सुही दिवार ते मारु दिवार इनों आपा लिखाँ गे लिखते चाहाँ आपानों याद हो जुगाँ लिए कोई मारु दिवारनाज च्छोंग दर्ज धू निया चимерσι कि गी है मनारुनी सुछ ने रामकली दिवारनाज 7 स्लोक है कि राङ्ली यूंहेट कैंएरे का का पाव को प्रॉब्टिा किन गेखो 16 सुछी दिवार χु ld 10 साथ साथ सलोक सुछी दिवार 관심 215 15ี้ जो लिख हो गया और फिर रामकली दिवार साथ पहली गालता तुसी इन्हों चंगी तरह समझ लेना है याद कर ले अगर तो अवे ही याद होजे था बहुत वदी है नहीं तर एस तरीके ना तुसी स्टेप करके देख्यों फिर तो हम याद है जड़ा और रह जावेगा इस तो बाद ह है कि चोथे गुरु रामदास जी रामदास जी दिया वारागे नाण भी इन अदे सलोक दर्ज है ते जैने सीरीवार सोरठ ते सारंग सीरी सोरठ ते सारंग है भई अब Hazard है कि जैडिया सीरी अगोडने लिखी गई है और ऊस सीरा दो सलोक दरजनें इस ठी कच जड़ीवार जोड़ाएं उस रॉत सारंग से लर द कहाड़बास ण कंच जड़ि जै आ लिखी गई है सार्ग विराग रिच्च जिवार लिखी गई है उसना 9 सलोक धर्ज़ है इस प्रकार अगर इन अदा आपा जोड लगाई है ता नो तेन बारा हुँदा है और जे अपा इन अदा जोड लगाई ता हुद्धा है उननीають और वर जे इननला जोड लगाई है ता हो थे बद्धी बद्धी उन्नी ते तेरा इनना सारेला योग बनता है 63 आह संो है three creative proof online यह वाराननाल जुड़ी हो सिरी गुरु अर्जन देव जी संपासलियो देशा में वारादेणा संसे इसा Lic wekt यह दिनरेज शक कब्यार से स्फंवर पहले क्यों सिरी गुरु नानक देव जी गुरु publication गुरु अभरदास जी पहले गुरु तीजे गुरु और चोथे गुरु इन्ना ने शालोक के जड़ए दर्ज किते गुर्णानिक देव जी नार किन्य सलोक दरजा है 32 सलोक दरजा है आप उसी हमियाद कर लिए पांज दास पंद्रह मुलों पांज हो गया एते दास दे नेड़े आली संक्या बारा पांज बारा ते पंद्रह फिर ओस्तों भार गुरू अमर द्यास जी रामकली सुही मारू ते इसी प्रकार रामदास जी दी जड़ियाँ बारा लिखी है उना चोग सिरी राक जड़िवार लिखिया उननर दो सो रठ नार एक तेस सारंग दीवार नार नो है जड़े वो सलोक दरजा दिए यह होगे बारा एस तरीके नार देखिये ता गुरू अमर दास जी नार उननी जिए गुरू अमर दास जी ते गुरू राम दास जी दियां वारा देणान है जो दर्ज कीते गए हैं ते एस तो बाद इनना सलोका दा विशा किये वी इनना दा विशा किये यह भी आपनू पताऊना चाहिए क्योंकि शिरी गुरू अंगर देव जी ने जड़ों जो दा जी तो वानि सुनी ता ओस्तो बाद औ गुरू आपना ज्ड़ा अगला जीवन सी ओ गुरु पगती गुरु नानक देव जी नुन समर्पत करता ते उन्हा दी वानि दा ज्ड़ा विशा है गया है ओ है गुरु पगती गुरु पगती गुरु प्रेम सर्दा निर्मानता निमर्ता पर्या जीवन निमर्ता पर्या जीवन हो ज़गी सर्दा सी उना दे गुरु दे परती अगाद सी गी और उस प्रमात्मा दे परती विसी गुरु पग दी गुरु प्रेम सर्दा निर्मानता ए उनना दे सलोका दा मुख विशा सी और उनना दी गुरु नानक जी दे परती आपने गुरु दे परती बहुत जैदा असीम सर्दा सी इसी कान एनना दा जड़े सलोक है उनना दे जुड़े और उस अकाल पुरक गुरु दे रही उस अकाल पुरक परमात्मानु पाया मतलब रंगत है जेड़ी ओ अध्यात्मक है परंतु जड़ा अध्यात्मक रंगत दे अंतर जड़ा जोड़ दिता गया है ओ गुरु प्रेम गुरु पगती उत्ते जोड़ दिता गया है इस दे उपते ए एना दा विशासी परन्तु गुरु सहब दे जड़े सलोक ने अगर आपा सलोक दी गल करिए गुरु सहब दे जड़े सलोक है वैसे जड़ा सलोक होंदा है उस विच शिफत सला किती जांदी है इस विच विच भी सिफत सला है वह परमात्म होगा करती गई है आव करके देख्या जांदा है कि सलोक जड़ा वह दो तुकिया हों दे सलोक देविच जेड़ा तुकां दी गिनती उंदी है वो दो उंदी है परन्तु गुरु अंगत देव जी ने एंद देविच थोड़ी जी खोल ले लिए और इन्ना में सलोक दी दो तुकां तो वद के गिनती है जेड़ी वधा दिती है सलोक इन्ना दा दो तुकिया विए चार तुकिया विए अग्ये तुकां दी संक्या है जेड़ी वधाती और मिटर भी है जेड़ा थोड़ा अग्ये पिछे है परन्तु फिर भी अगर आपा देखिए सलोकां दी गिनती वधान दे नान सलोकां दे विच तुकां दी गिनती व दान देनान की हो गया कि जडियो बाणी है ओ आपनु बिलकुल भी आयो मैसूस नहीं होंदा और बिलकुल आहमें लगदा है बड़ी ही रासत पिन्ही बाणी है जदो आपनों आपनु पढदे हां ता बड़ा ही आपनु मन में चसांती अंधी है और आप उस परमातमा देनान जुड़ जाने हाँ सलोक का दे विचाह खासियत है कि न दे वैसे सलोक दो तुकिया हुद है परन्तु इनना दा सलोक है दो तुका तो भी गां अग्गे होर तुका दी संख्य है ना ने बदा दित्ती है परन्तु फिर भी जेड़ा उन्दा पद्र बढ़िया रहा और उन्दे बड़ी ही रस पिनी बाणी है और सुणन्च बोट ही आपनों अनंद आंदा है ते सांत अपनी आत्मा नों शांती मिल दी है और इनना ने जेड़ा अगला कार्ज किता है ओ है गुर्मुखी लिपी है जेड़ी तुकमी गुर्मुखी लिपी दा निर्मान किता बैव एक तुकमी लिपी है जेड़ी ओ दित्ती वैसे गुर्मुखी दे अखर है जेड़े ओ पहला तो ही परचलत सन परन्तु सी गुरु अंगदेव जी दी ये बहुत वड़ी पूवका रही है ऐसा काम दे अंदर कि इन्ना ने ओस समय जेड़े भी अखर उत्तर पारत दे वीच केई लिपियां पर्चलत सन परंतु इन दे वीच पंजाब और पंजाब दे खेतर दे लोक है ओ पंजाब भी बोल दे सन ओस समय दी जेड़ी गुर्बा दूए कोई अखर है किसे अखर दी बनावट नो मारी वीखी लेवरी ती और और सिर्फे गुर्मद्ट देव जी ओसससमय और भी लीपियां जेडियां अजकल वर्तों देवच नहीं आ रही हैं और आपानों पलाई बैठे हैं पर सिरी गुरु अंगत देवजी ने उस समय गुर्मुखी लिपी दी व्योत रची ओनों तर्तीब दिती शब्दानों बिल्कुल अपनी जगा देवते फेट किता और ओनों अपनाया और जड़ी ओ बानी सीगी ओस गुर्मुखी लिपी देविच गुरु अंगत देवजी ने आटो कुई लिपी जदो बना दी अग्गे ओस लिपी दी वर्तों हुए ही अज भी आपां ऐस दी वर्तों कर रहे हैं ता ए जड़ा एंदे पिछे ए बहुत वड़ी जड़ी देन है ओस शिरी गुरु अंगत देवजी है जिना ने एटो कुई लिपी आपानू दिती जड़ी की आज तक बरकरार है और रहेंदी दुनिया तक ए रवेगी गुर्मुखी लिपी देविच और इन्नों बढ़ान देविच जड़ा बहुत वड़ा योगदान है ओस शिरी गुर गुरू अंगर देवजीदा है और एक वोर गल्व जड़ी कि अपनी बोर्ड क्लास दी बोर्ड क्लास देवेचे दर्ज है कि जड़ी बाले वाली जनमसाखी है उस समधी बाले वाली जनमसाखी समधी है वैट बाले वाली जनमसाखी बार्या किया जन्दा है कि सिरी गुरू अंगर देवजी ने पैड़े मोखे नुसद के बाले कोलों पहले गुरू शिरी गुर्णानक देवजी दी जनमसाखी लखवाई एक गल है रवायत दे अधारते के जन्दी है रवायत दे अधारते और अपनी ग्यारवी जमाथ दी जेड़ी पंजाबी कताब है उस के विच वी अधितागे है कि रवायत अनुसार ए रवायत चली आ रही है कि गुरू अंगर देवजी ने पैड़े मोखे नुबलाया और पाही बाले गोलो जनमसाखी लखवाई सीरी गुरू नानक देव जी दे जीवन ते अदारत जनमसाखी लखवाई जेडी की पाही बाले वाली जनमसाखी दे ना तो परसिद है उस समय लिखाई गई ए रवायत दे अनुसार परचलत है वैसे उस तो बाद रिसर्च होई और रिसर्च तो बादे पाया गया कि जड़ी पुरातन जनमसाखी है ओ बाले वाली जनमसाखी तो भी पुरातर है और उस दे जड़ियां काणियां शीगियां उन्ना नूही बाले वाली जनमसाखी में फोलो किता है एस दे बारे विस्तार नम चर्चा आपका करांगे वार का दूबारागाल करने हां सिरी गुरु अंगर देव जीरी वर Senate सब्सक्राइब कर कि विशादय बढ़े जैनंसा कोप्र 2 एक गाल एक गर Tagnजी व जान reratu ब्ür 그렇지 कि सीरी गुरु दी आप नना याद करण दी लोड नहीं है बहीं हुए अ गूरता गंधि भारी याद कर दी लोड नहीं है जदो कि आपकानू पताए पहले गूरु सीषी गुरु नानक देव जी जो जयती जोत समाईं ओकतो समाई 5749 दे अंदर 8549 दे अंदर जदो जयती जोत समाई तल जे औठ Quarter गंधी और frSoma qili नो अंदर मिली एक प्रकार्दा जो आपनों उन्हें जोती जो समायाद है तब गुर्तागदी आपनों याद कर दी लोड नहीं बाई चांसो थोड़ा कमा के पुछलेंदा गुर्तागदी कदों मिली तब कोई अलग कोश्चन नहीं है हर बार यह में होलेगा और किनी उमर देव है इन दे विच्चों आगटादांगे ता उससराण आपानों उमर भी आजेगी ऐस तरीके नहीं पकाड़ लेना है जेड़ी आपने को ज्यान है उस देना अंजडियां दूजियां चींचा है उस नों जोड लेना उनों सिख लेना है ताकि एक परफेक्ट उत्तर दी आपा जा सकीए ते आज आपा पड़ेया सी गुर्व अंगर देव जी दे बारे गुर्व अंगर देव जी दे प्रवारक पशोकडवारे और उना भी अरचनाहा दे बारे बारे एक बार फिर आपा थोड़ाजर वीचल लेलेने जल्दी जे त्रेसर सलोक ने नोर आगा दे सारंग राग ये सारीया की है रागा है इन्ना रागा दे अंदर वारा लिखियां गईआं हन गुरु नानक दीव जी दे नांश्या भी तन वारा देणांड बाणी है होर गुरु अमर старी देणांट अगर आप देखिए गुरु अमर दाश्या इनान ना भी कि दो राम जो आपका लिए आपने कर लिए एक चीज आपनों अपी अपी याद होगी कि गुरु नानक देव जीर दियां कि नीए हमारा दिना स्लोक दर्ज है तैन्न वारा दिना स्लोक दर्ज है मलार दिवार नद पंज माज दिवार नद 12 ऐसा दिवार नद 15 टोटो लोगे बत्ती और किन्ने राग है तेन्ने राग है भी मलार राग माज राग आसा राग ए आसा दी राग दे विच आसा राग दे विच ए बार लिखी गई है ऐस कण एंदा नाम है आसा दी बार ए बलार राग ची लिखी गई है एस कण एंदा नाम है मलार दी बार माज राग ची लिखी सब्सक्राइबादूर्ण सोरठ ते सारंग तिन्दों सै दे उते हैं ते आपनों रामदास जी दिया के वारा ने वह आग्या पड़ा गे पर नतु इत्थे तुसी याद रखना है रामदास जी पलंकवी वाग इत्ती होएं परन्तु जेड़ी वारा देनां सलोग दर जै ओ सारी दिन सारी वारा सैखर सब्सक्राइब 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 परंतुए बात लिखी गी एस बारे जेड़े फैक्ट ने ओना बारे आप वार्तक पाग देवेच गल करांगे ए अज दा अपना विशासी गुरु अंकर देव जी और जेड़े भी साडेनान जोनना चांदे ने ओनलाइन क्लास लेना चांदे ओ एप दे रही ओनलाइन क्लास है जेड़े ओ ले सकते हैं तानवाद